महराज, देवी मा ने हमें फिर से दर्शन दिये हैं घजाना भी दिया क्या? नहीं गुरुवर, देवी मा ने एक संदेश भेजाए वो भी केवल पंडित रामकृष्णा के लिए अब कैसा संदेश? संदेश ये है महराज, कि पंडित रामकृष्णा को अपनी सर्वाधिक प्रियवस्तू, अथ्वा, सर्वाधिक प्रियवक्ति को देवी मा को भेट करना होगा जिसे देवी मा अपने साथ लेकर जाएगी अरे, ये किस प्रकार का संदेश है? देवी मा भला ऐसा क्यों कहेंगी? किन्तो पंडित रामकृष्णा, देवी मा नहीं ऐसा कहा है एक से नहीं, अनेकों से कहा है हाँ गुरुवर, किन्तो देवी मा भला ऐसा क्यों चाहेंगी? वो अपने भक्त को कष्ट क्यों देना चाहेंगी? आपका कतन सरवता हुजेत है पंडितरामा कृष्णा देवी मा अपने भक्तों से ऐसी मांग कर ही नहीं सकती किन्तु महराज हम इस बात को भी नहीं जुटला सकते कि देवी मा ने इन सब को दर्शन दिये और खजाना भी प्राप्त हुआ है और इस बात के यह सब साक्षी है महराज देवी मा की लिला है देवी मा की लिला देवी मा ही लियानी किन्तु हमारे विचार में यदि देवी मा ने कहा है कि उनकी इच्छा की पूर्ती हो और उनकी इच्छा की पूर्ती नहीं की गई तो महराज विजय नगर पर देवी मा का प्रकोफ आ सकता है गुरुबर् mr. mहराज सब लोग सत्य कह रहे है महराज सब सत्य कह रहे है देवी मारे हमें भी दर्शन दिये है महराज अब छोटी हमारे दुआरा बनाएवे भोक से देवी मा प्रसंद हो गई होंगी, इसलिए उन्होंने हमें दर्शन दिये होंगे, ये तो हो ही नहीं सम्ता, क्या, मिरा मतलब, आप क्या कह रही है, आपकी कहने का मतलब क्या है, हम सत्ते कह रहे हैं माराज, देवी मा ने कहा है, कि ये पंडित रामा कृष्णा, अपनी सरवा पंडित रामा कृष्णा जी कि आपके सर्वादिक प्रिये वेक्ती कौन है, बताइए, बताइए, हम सबको बताइए, कौन है आपके सर्वादिक प्रिये वेक्ती आयो, मा, महराज महराज, बंडित रामा कृष्णा के सर्वादिक प्रिये वेक्ती तो, आप है, महराज या, मा, भेप्रपार, तो ये महराज को देवी मा को भेट कर देगी कई वह महराज को देवी मा को भेटना कर दे अपहास, अपहास कर रहे है, महराज अपहास कर रहे है, पंडित रामा कृष्णा चोटी, महराणी बिरवर, अपहास कर रहे है, इनको तो सौभाव है, अपहास करने का महराज, बिल्कुल हमारे माईके वालों की बाती, ऐसे अपहास कर रहे है जी महारानी, क्योंकि इन बातों में विश्वास करने होगे, कोई तथ्य ही नहीं है तथ्य है पंडेत रामा कृष्णा, क्योंकि केवल इन सब को ही नहीं देवी मा ने महारानी तिरुमा लंबा को भी तो दर्शन दिये है अब तो देवी माने सबको दर्शन दे दिये यहां तकी छोटी महराणी को भी दर्शन दे दिये इंतो कि अम महुने नहीं दिये हाँ वह यह है है? हम यहीं सोच रहे थे महाराणी महाराण आप को तो ग्यात है न मैं आपकुछ नुखण शाटी साथ कि नौ दिन का उपवास रखे रिखे चंब रे फिर भी थिए देवी ने हमें दर्शननी दिये। क्यों, शाच्ब डिसमें कि नौ दिन की भक्ति से दिविमा प्रशन नहीं होने वाली। अब हमें देखिए, हमने देवी मा के लिए तीस सेर्फ होग बनाया था, अत्यन्ति स्वाधिस्ट बना होगा, इसलिए तो प्रसन्द होकर उन्होंने हमें दर्शन दिये, क्यों माराज? हाँ, बभू, यह देखे महाराज, यह पुस्तक, देवी मा का एक और चमतकार, यह हमें वही मिली थी, जहाँ पर देवी मा प्रकट हुई थी, यह कैसी पुस्तक है, देखे महाराज, छोटी महाराणी को देवी मा ने पुस्तक भी दे दी, महाराण, ये उन व्यंजनों की पुस्तक है जो स्वर्ग लोक में दिवी दिवत अग्रहन करते है अब तो हम फ्रती दिन इस पुस्तक में से पढ़ कर आपके लिए स्वादिस्ट व्यंजन बनाएंगे महाराणी, वो सब बात में हम तो ये सोच रहे थे कि देवी मा का यू सबको दर्शन देने का ये सिलसिला यू निरंतर चलता रहेगा यहां नहीं समाप्त हो जाएगा क्योंकि यदि देवी मा ने फिर किसी को दर्शन दे दिये तो ना जाने इस पर क्या इच्छा व्यक्त करेंगी है देवीमा, हामे बिदाशन देवीची ए बंदू, अरे कब तक जागे घरामा, तेरे चक्कर में मैं भी नहीं सोपा रहा हूँ बंदू, मैं बिंदू से बिंदू मिलाकर चित्र बनाने का प्रैत्न कर रहा हूँ इतनी रात्री में तुझे चित्रकारी सुझी है हाँ बंदू, देख सर्व प्रथम धनी मनी को देवी माने दर्शन दिये तक पश्चात इन बाकी लोगों को और सबसे मेरे विशे में ही कह नहीं, नहीं, नहीं ये इतना सरल नहीं है जितना दिखाई दे रहा है चक्कर कुछ और है बंदू मुझे ग्यात है कि तुम जो कुछ भी कर रहे हो उसके पीछे तुम्हारा कोई उद्देश्य है कि तु स्मरण रहे, मैं तुम्हारी चाल सफल नहीं होने दूँगा और यदि अती शीगत, तुम्हारा भेट सब के समक्ष मैंने उजागन नहीं किया तो मैं पंडित रामा कृष्णा, देवी मा का सच्चा भक्त नहीं तुम्हारा कर दूँगा